तो hello friends, welcome back to our channel Be Trader's YouTube. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आप लोग बात क्या करेंगे, हम लोग बात करेंगे MUHURAT TRADING. तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि पिछले चार पाँच साल का क्या हिस्ट्री रहा है MUHURAT TRADING का, कब होता है, कैसे होता है, कौन सी स्ट्रेटेजी आप प्रयोग करके आप अपना पैसा बना सकते हैं। और देखो MUHURAT TRADING सब चाहता है कि उस दिन हम, हमको प्रॉफिट हो, ताकि दीपावली है, लक्ष्मी जी का उस दिन आगमन होता है, तो उस दिन क्या प्रयास रहता है कि सब चाहता है कि हमारा पैसा लॉस ना हो। तो फ्रेंड्स आइए मैं आपको बताता हूँ कौन सी स्ट्रेटेजी है जिससे आप पैसा कमा सकते हैं। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है Be Trader'S के चैनल में, और आज हम बात करेंगे MUHURAT TRADING, सब कुछ एवरीथिंग अबाउट this, इसके बारे में हम लोग सब कुछ बात कर लेंगे MUHURAT TRADING के बारे में, कब ट्रेडिंग होता है और कौन सी स्ट्रेटेजी हमें काम करता है। देखो फ्रेंड्स, मेरा मानना ये एंड ऑफ the day हमें क्या करना है, हमें अपने प्रॉफिट बना के जाना है। मेरा मानना यही है कि हमें अपने प्रॉफिट बना के जाना है। MUHURAT TRADING के दिन कौन सी स्ट्रेटेजी फॉलो करेंगे, कितना पेशेंस रहेगा, ट्रेडिंग नहीं करेंगे, it's better, it's better अगर आप ट्रेड नहीं करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। क्योंकि देखो फ्रेंड्स, लॉस क्या साइकोलॉजी हावी होता है और आपको लगेगा कि नहीं आज लॉस हो गया तो पूरा पूरा साल लॉस होता है, इट्स ये सब कहने का है, ऐसा कुछ होता नहीं है। लेकिन मैं आपके पेशेंस के लिए बोलता हूँ, अगर देखो आपको ट्रेड नहीं मिल रहा है तो आप ट्रेड क्या कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको हैप्पी diwali और एडवांस में आप बात कर लेते हैं MUHURAT TRADING के बारे में। तो हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे, चार्ट देखेंगे, कितने पिछले पांच सालों के चार्ट देखते हैं। तो अभी मैं आपको बताया था MUHURAT TRADING का ओपनिंग कब होता है फ्रेंड्स। तो ये होता है, अभी सॉरी कलर चेंज कर लेता हूँ उसका। तो शाम को ये छह बजे ओपनिंग होगा फ्रेंड्स। शाम को छह बजे क्या होगा, शाम को छह पी एम में ये ओपनिंग होगा और सेवन सात बजकर पंद्रह मिनट पर मार्केट क्लोज हो जाएगा। तो मार्केट क्या होगा, छह बजे शाम को ओपन होगा और सात पंद्रह में क्लोज हो जाएगा। ठीक है, आप घबराइए नहीं, आप बढ़े रहिए, मैं आपको बताऊंगा कब ट्रेड लेना है, एक घंटे के टाइम फ्रेम में क्या होगा मार्केट में, कैसे आप प्रॉफिट बना के जा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सबसे पहले हिस्ट्री, आखिर हिस्ट्री रहा क्या है। देखिए ये रहा दो हज़ार सत्रह का हिस्ट्री फ्रेंड्स। ठीक है, ये आप लोगों के लिए बनाकर सेव करके रखा गया है ताकि आप लोग कुछ सीखो। देखो ये सत्रह मार्केट क्या हुआ, मार्केट खुला क्या, मार्केट खुला गैप डाउन, गैप डाउन खुला और मार्केट कंटिन्यू क्या हुआ, नीचे आते आ, आ गया। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ से क्लोजिंग दे दिया। तो ये अच्छा सा ट्रेंड मिला था इस दिन। इस दिन दो हज़ार सत्रह में क्या होता, अच्छा खासा ट्रेंड मिला था। मैं तो दो हज़ार सत्रह में ट्रेडिंग नहीं कर रहा था फ्रेंड्स, तो मैं आपको बता रहा हूँ दो हज़ार सत्रह का हिस्ट्री रहा है। तो ये रहा दो हज़ार सत्रह का हिस्ट्री कि मार्केट क्या हुआ, गैप डाउन खुला और गैप डाउन खुल के मार्केट क्या रहा, कंटिन्यू डाउन ट्रेंड रहा। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं अठारह का। लास्ट में हम बात करेंगे कंक्लूजन क्या निकलता है, कंक्लूजन निकलता है आखिर करने क्या करने से पैसा बनता है। ठीक है, चलिए दो हज़ार सत्रह का ये रहा, ये रहा दो हज़ार अठारह का। देखिए अब यहाँ से इतिहास कुछ बदल रहा है। ये दो हज़ार अठारह रहा फ्रेंड्स, मार्केट क्या हुआ, मार्केट खुला गैप अप, गैप अप खुलने के बाद शार्प सेलिंग और फाइव मिनट कैंडल के बाद फिर मार्केट क्या किया, होल्ड किया और मार्केट फिर थोड़ा सा एक स्पाइक मार के फिर ऊपर जाकर मार्केट क्लोज कर दिया। एंड ऑफ the day क्या हुआ, कुछ नहीं किया फ्रेंड्स। मार्केट जहां से ओपन हुआ वहीं आकर वहीं वो आकर क्लोज हो गया। देख लो मार्केट जहां से ओपन हुआ वहीं आकर क्लोज हो गया, ठीक है। तो ये 2018 का हिस्ट्री रहा, 2017 का आप लोगों ने देख लिया। हाँ, एक चीज सेम मिलेगा। चलिए कंक्लूजन, कंक्लूजन में हम लोग बात करेंगे कौन सा चीज सेम मिलता है। ये 2018 का हो गया। चलिए बात करते हैं 2019 का। देखिए 2019, अब मार्केट क्या हुआ इसमें फ्रेंड्स, मार्केट इसमें भी गैप अप खुला, मार्केट खुला गैप अप, ठीक है। गैप अप खुलने के बाद मार्केट क्या होल्ड किया और फिर नीचे आ गया। तो तीन साल से आप देख रहे हैं, तीन साल मैंने अभी आपको दिखा दिया, तीन साल हिस्ट्री में क्या रहा है कि मार्केट खुला गैप अप हो या गैप डाउन, मार्केट को आना नीचे है, यानी MUHURAT TRADING दिन तीन साल तक अभी तक 2019 तक मार्केट नीचे है। चलिए तो हम लोग 2020 की बात कर लेते हैं। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट 2020। अब देखिए इसमें क्या हुआ, सेम हुआ। देखिए फ्रेंड्स ये आपके लिए कलेक्शन करके रखा है, आप देख सकते हैं जाकर ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पर। ये आपको पेड, पेड करना पड़ेगा, लेकिन आपको कोई जरूरत नहीं है, मैं आपको पाँच साल काफी होता है वो देखने के लिए। तो देखो मार्केट क्या खुला, मार्केट खुला गैप अप, गैप अप खुलने के बाद मार्केट क्या किया, होल्ड किया और मार्केट कहाँ आया, नीचे आया, ठीक है फ्रेंड्स। अच्छा खासा नीचे आया, अच्छा खासा प्रॉफिट देके गया, ठीक है। तो ये रहा 2020 का इतिहास। तो अभी तक चार साल मार्केट, चार साल का इतिहास में क्या है, तो अभी 21 की बात नहीं कर, 21 में बात कर लेंगे, चार साल का भी बात कर लेते हैं। मार्केट क्या हुआ, मार्केट खुला, गैप अप खुला और तीन बार, तीन बार मार्केट गैप अप खुला, एक बार गैप डाउन खुला, लेकिन दोनों केस मार्केट क्या हुआ, दोनों केस मार्केट नीचे आया, ठीक है फ्रेंड्स। ये एक सिनेरियो बन रहा है। चलिए आप बात कर लेते हैं अगला, और 2000 लास्ट ईयर की बात कर लेते हैं। देखिए लास्ट ईयर क्या हुआ, सेम केस फिर मार्केट क्या हुआ, मार्केट गैप अप खुला, मार्केट गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद फिर मार्केट क्या हुआ, नीचे की ओर आता गया। तो फ्रेंड्स ये देखो कि एंड ऑफ द मार्केट वहीं बंद होता है जहां से ओपनिंग होता है, वहीं पर करीब करीब क्लोजिंग कर लेता है। तो अब कंक्लूजन क्या निकलता है, हमें क्या करना चाहिए और कौन से स्ट्रेटेजी का प्रयोग करना चाहिए ताकि पैसा उस दिन बन जाए, ठीक है। अगर आपको एकदम ट्रेड करना अनिवार्य है, कंपलसरी ट्रेड करना चाहते हैं diwali को भूल कर, तो फ्रेंड्स आप नए ट्रेडर हो तो आप अवॉइड कर लीजिएगा। अगर आपके पास लो कैपिटल है तो प्लीज उस दिन उस दिन तो ट्रेड नहीं कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि आपको, आपको लॉस हो सकता है और आपका अच्छा खासा diwali बिगड़ सकता है, ठीक है। देखो कंक्लूजन क्या निकलता है, कंक्लूजन निकलता है कि मार्केट क्या तो अच्छा खासा गैप अप होगा या गैप डाउन होगा। जो अभी तक सिनेरियो लग रहा है मार्केट गैप अप होगा, चांसेस इज वेरी हाई कि मार्केट गैप अप होगा, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन अभी इस पांच साल में एक और इतिहास क्या है, सेकंड पॉइंट क्या हमारा, सेकंड पॉइंट ये है कि मार्केट क्या हो, मार्केट गैप अप खुला है या गैप डाउन खुला है, मार्केट धीरे धीरे करके एक बार रेंज में नीचे आया हुआ है। मतलब एक इतिहास ये कहता है कि मार्केट गैप अप या गैप, गैप डाउन खुलेगा, और सेकंड क्या बोलता है कि मार्केट गैप अप खुला है या गैप डाउन खुला है, मार्केट क्या हुआ है, सौ डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट करेक्शन दिया है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये हमारा कंक्लूजन रहा।
MUHURAT TRADING के पिछले पाँच सालों का फ्रेंड्स। हाँ, अब बात कर लेते हैं स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी हमें कौन सा प्रयोग करना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। देखो फ्रेंड्स, अगर मार्केट में बता रहा हूँ, अगर आपके पास कैपिटल है, आपके पास एक लाख डेढ़ लाख भी कैपिटल है फ्रेंड्स, तो अगर आपके पास एक लाख भी है तो आप अच्छा से हेजिंग करके स्ट्रगल स्ट्रंगल बना दीजिए, आप स्ट्रंगल बना दीजिए, या एक कॉल पूरा कॉल ऊपर के आकर शॉर्ट कर दीजिए, पूरा दो चार पाँच सौ पॉइंट का सत्तर अस्सी रुपये वाला कॉल शॉर्ट कर दीजिए, आपको अच्छा खासा प्रीमियम डीके हो जाएगा, कुछ ना कुछ मिल जाएगा। तो जरूरत नहीं है, जरूरी नहीं है कि फ्रेंड्स कि हम उस बड़ा प्रॉफिट बना के जाए, हमें क्या है थोड़ा सा ग्रीन भी मिल जाए तो ठीक है। तो एक स्ट्रेटेजी क्या है कि आप स्ट्रडल शॉर्ट कर सकते, <clears throat> सॉरी स्ट्रॉन्गल शॉर्ट कर सकते हैं, कम से आउट ऑफ द मनी कम से कम 400 ऊपर और 400 नीचे, यानी सौ सौ रुपए का अपन कॉल एंड पुट को शॉर्ट कर सकते हैं। तो स्टार्ट उस स्ट्रडल में अच्छा खासा टाइम डीके होता है। और इसमें क्या होगा ना फ्रेंड्स, देखो ऐसे ही अगर आपने बाई किया है या कॉल बाई किया पुट बाई किया है तो आप सोच रहे हो अच्छा खासा प्रॉफिट होगा गैप अप, गैप अप खुलने के बाद भी, लेकिन देखो ऐसा होता नहीं है। जब मार्केट में क्या है, दो दिन रेस्ट है फ्रेंड्स, दो दिन प्लस मंडे का पूरा दिन, तो ये तीन दिन में क्या होगा ना <clears throat> सॉरी टाइम डीके दबा का होगा, टाइम डीके क्या होगा, दबा के टाइम डीके होगा। तो इन केस में क्या होगा, प्रीमियम बिल्कुल गल जाएगा। प्रीमियम क्या होगा, प्रीमियम बहुत टूट जाएगा। तो रातों रात क्या होगा, जो स्ट्रंगल शॉर्ट करके गया होगा या कॉल शॉर्ट करके गया, पुट शॉर्ट करके गया, तो अच्छा खासा प्रॉफिट बना के जाएगा फ्रेंड्स। तो इसलिए उस दिन क्या करना है, ऑप्शन बाइंग को थोड़ा अवॉइड करना है। MUHURAT TRADING के दिन ऑप्शन बाइंग को अवॉइड करना है, ऑप्शन बाइंग थोड़ा नहीं करना है। अगर आपके पास लो कैपिटल है तो कोई बात नहीं, आप ट्रेड को अवॉइड कीजिए और अच्छा से अपना diwali मनाइए। तो ये रहा फ्रेंड्स चार्ट एनालिसिस और स्ट्रेटेजी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये पांच सालों का स्ट्रेटेजी यही कहता है कि मार्केट गैप अप खुलेगा या गैप डाउन खुलेगा, लेकिन मार्केट थोड़ा सा क्या हुआ है, थोड़ा सा गैप अप या गैप डाउन खुलकर मार्केट नीचे आया हुआ है, ठीक है। अभी का सिनेरियो क्या है कि मार्केट गैप अप हो सकता है। तो चलो फ्रेंड्स, ये तो हमारा एनालिसिस रहा पांच सालों का। अभी आपको बता दिया स्ट्रेटेजी क्या करना है आपके साथ में, आपने हिस्ट्री भी देख लिया। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आ रहा है फ्रेंड्स। तो थैंक्स फॉर वाचिंग और सब्सक्राइब और चैनल, अगर आप चैनल नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए कि आपके सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। अगर वीडियो को पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए। Thanks for watching friends.